तो आज हम बनाने वाले हैं Havmor style mocha brownie fudge ice cream. जिसको chocolate आइसक्रीम पसंद है उसको ये chocolate आइसक्रीम बहुत पसंद आएगी। इसमें थोड़ा brownie है, डार्क chocolate है, तो इसका टेस्ट chocolate आइसक्रीम से भी बहुत अच्छा है। तो ज़रूर इसे एक बार घर पे ट्राई करना। चलिए स्टार्ट करते हैं ये रेसिपी। यहाँ पे मैंने 500 सौ ml full fat milk लिया है। यहाँ पे मैंने अमूल का गोल्ड मिल्क आता है वो लिया है। इसमें आधा कप चीनी डाली है, 50 ग्राम अमूल का डार्क chocolate आता है वो डाला है, दो बड़े चम्मच कोको पाउडर डाला है। ये आइसक्रीम थोड़ा सा डार्क होता है खाने में, इसकी वजह से यहाँ पे दो बड़े चम्मच कोको पाउडर डाला है। दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर ऐड किया है, क्योंकि यहाँ पे हम दूध से आइसक्रीम बना रहे हैं, यहाँ पे कोई भी व्हिपिंग क्रीम का यूज़ नहीं करने वाले हैं। इन सबको मिक्स कर देंगे, इसके अंदर कोई भी गांठें ना रहे, इस तरह से हमें तैयार करना है। उसके बाद मैंने यहाँ पे मोटे तले वाली कढ़ाई ली है और इसमें दूध का मिक्सचर डाल देंगे। यहाँ पे हमें सबसे पहले मीडियम आंच रखनी है। मीडियम आंच पे हम इसे तीन चार मिनट पकाएंगे, क्योंकि दूध थोड़ा गर्म होने में देर लगती है। तो मीडियम आंच पे हम इसे थोड़ा पकाएंगे और ये थोड़ा गाढ़ा होने लगे तब हम आंच एकदम लो कर देंगे और इसे फिर से तीन मिनट के लिए पकाएंगे। तो दूध धीरे धीरे गाढ़ा भी हो जाएगा और जो कॉर्नफ्लोर है वो भी अंदर पक जाएगा। इसे हमें बहुत गाढ़ा नहीं करना है। आप देख सकते हो इस तरह से हमें ये गाढ़ा दूध तैयार करना है। अब हम यहाँ पे गैस बंद कर देंगे और इसे हम एक मोल्ड में ट्रांसफ़र कर देंगे। अगर आपके पास कोई एयरटाइट डब्बा हो कांच का, उसमें भी आप डाल सकते हो। यहाँ पे मैंने केक टिन लिया है। इसे थोड़ा रूम टेम्परेचर पर आने देंगे। उसके बाद फॉइल पेपर मैंने लगा दिया है। फिर हमें इसे सेट करना है फ्रिज में। तो हमें ये इसे फ्रिज में तीन से चार घंटे के लिए ही फ्रीज़ करना है। आपके पास एयरटाइट डब्बा हो तो आपको फॉइल पेपर लगाने की ज़रूरत नहीं है। तीन चार घंटे के बाद आइसक्रीम सेट हो चुका है। यहाँ पे हमने व्हिपिंग क्रीम से आइसक्रीम नहीं बनाई है, इसलिए क्या होगा कि ये आइसक्रीम अभी स्मूथ नहीं बनेगा। तो इसके लिए हमें क्या करना है, जो हमने पहली बार ये फ्रीज़ किया है आइसक्रीम, उसको निकाल के हम मिक्सी जार में इसे ट्रांसफ़र कर देंगे। उसके बाद हम जो दूध में से जो गाढ़ी मलाई निकलती है घर की, इसे हम डालेंगे इसमें। तो उस घर की मलाई को आपको क्या करना है, थोड़ा विस्कर की मदद से विस्क कर लेना है, जिसमें उसमें भी थोड़े से लम्स हो तो वो निकल जाए। उसके बाद तीन बड़े चम्मच घर की मलाई हम इसमें डाल देंगे और मिक्सी जार को हम चला लेंगे।
और इस मलाई से हमारा आइसक्रीम बढ़िया सा स्मूथ बनेगा, बिल्कुल मार्केट में जो मिलता है उस तरह का। मलाई डालने की वजह से ये बैटर थोड़ा सा स्मूथ हो चुका है। इसे हम फिर से वही केक टिन में डाल देंगे। इसके अंदर हम डालेंगे brownie. तो यहाँ पे जो फर्स्ट brownie है उसका वीडियो मेरी चैनल पे पहले से ही मैंने डाला है, तो आप वो चेक कर सकते हो। मैं नीचे इसकी लिंक दे दूँगी। इस brownie के हमें छोटे छोटे टुकड़े कर देने हैं, फिर इसे हमें इस मिक्सचर में डालना है। उसके बाद यहाँ पे मैंने अखरोट ली है। इस अखरोट को मैंने थोड़ा सा रोस्ट कर लिया था और इसके छोटे छोटे टुकड़े कर दिए हैं। उसमें से हम डाल देंगे इसमें। और यहाँ पे थोड़ा सा मैंने बादाम को भी रोस्ट कर दिया था, उसके भी टुकड़े करके हम डाल देंगे। थोड़ा सा हम बचा लेंगे ऊपर गार्निशिंग के लिए। मिक्स कर देंगे अच्छी तरह से। बचा हुआ अखरोट और बादाम से हम इसे गार्निश कर लेंगे। उसके बाद एल्यूमिनियम फॉइल से कवर कर लेंगे। अच्छी तरह से हमें कवर करना है, वरना क्या होगा कि इसमें आइस क्रिस्टल बन जाएंगे। उसके बाद हम इसे फ्रीज़र में छोड़ देंगे आठ से नौ घंटे के लिए सेट होने के लिए। नौ से दस घंटे के बाद मैंने आइसक्रीम को फ्रीज़र में से निकाल दिया है। इसके ऊपर जो एल्यूमिनियम फॉइल है हम निकाल देंगे और बढ़िया सा हमारा आइसक्रीम भी सेट हो चुका है। अब हम इस आइसक्रीम को सर्व करेंगे। ये बहुत ही क्रीमी वाला आइसक्रीम था, टेस्ट इसका बिल्कुल अलग था, तो इसे ज़रूर आप इस तरह से ट्राई करना। तो आइसक्रीम को हमने सर्व कर लिया है। उसके ऊपर मैंने थोड़ा सा chocolate सिरप से इसे गार्निश किया है, थोड़ा डार्क chocolate से भी हमने इसे गार्निश किया है। एंजॉय करिए इस गर्मियों के दिनों में आइसक्रीम। घर में बच्चों को भी ये आइसक्रीम बहुत पसंद आएगा chocolate की वजह से। तो इस वीडियो को अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक भी कर सकते हो, शेयर भी कर सकते हो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। अच्छा लगे तो इसे लाइक ज़रूर करना और मेरे चैनल पे बहुत सारे ऐसे आइसक्रीम्स के वीडियो है वो भी आप देख सकते हो। वीडियो देखने के लिए thank you.